हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं annapurna and welcome to my channel. आज मैं आपके साथ share कर रही हूं एक और tasty and yummy recipe, summer special tender coconut ice cream, वो भी naturals स्टाइल में, क्योंकि इसमें हम यूज़ करने वाले हैं नेचुरल कोकोनट, टेंडर कोकोनट। ये देखने में जितना सॉफ्ट और टेस्टी लग रहा है, खाने में भी उतना ही टेस्टी है और बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। और साथ ही ये हेल्दी है क्योंकि इसमें हम फ्रेश कोकोनट का यूज़ करने वाले हैं। तो आइए बनाते हैं। इसके लिए मैंने लिया है दूध, ये है अमूल मिल्क है, ये 200 ml है। तो यहाँ पे मैं एक कप दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ। दूध हमें कच्चा ही लेना है, अगर आपके पास ये नहीं है तो फुल फैट मिल्क कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा ये है स्पून्स, ये है टेबल स्पून और ये है टीस्पून। तो हमें शक्कर जो है टेबल स्पून से लेना है और कॉर्नफ्लोर टीस्पून से। तो यहाँ पे मैं दो टेबल स्पून शुगर का यूज़ कर रही हूँ और ये है टीस्पून, ये टीस्पून से मैं एक टीस्पून कॉर्नफ्लोर का यूज़ कर रही हूँ। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद अब इसी में वन फोर्थ कप मिल्क पाउडर, दूध का पाउडर मैं डाल रही हूँ। वन फोर्थ कप नहीं है तो आप थोड़ा भी यूज़ कर सकते हो, अगर नहीं है तो कम्प्लीटली स्किप भी कर सकते हो, क्योंकि हमारा जो दूध है वो काफ़ी थिक है और फुल क्रीम मिल्क है। तो अब मैंने इनको मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद गैस के ऊपर रख कर इसे कंटिन्यूसली मिक्स करते हुए पका रही हूँ। ध्यान रहे गैस का फ्लेम मीडियम या लो ही रहे, अदरवाइज़ ये नीचे बर्तन में लगेगा। इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, अराउंड दो तीन मिनट तक पकाना है। जब एक बॉईल आएगा उसके बाद आप ऐसे चेक कर लीजिए, अगर इस तरीके से इतना थिक बन रहा है मीन्स हमारा दूध पक के रेडी है, इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। अभी मैं इसे मिक्स करते हुए ठंडा कर रही हूँ, अदरवाइज़ इसके ऊपर क्रीम की लेयर आ जाएगी मलाई की। तो अब मैंने इसे ठंडा कर लिया। उसके बाद ये है फ्रेश कोकोनट, इसको मैं काट लेती हूँ। काट के हम इसे यूज़ करेंगे। तो मैंने यहाँ पे कोकोनट को काट लिया है और इसके अंदर जो पानी था कोकोनट वाटर उसे मैंने अलग कर लिया है। अब ये जो कोकोनट है इसको हम लोग इस तरीके से निकाल लेते हैं। या ये कोकोनट नहीं है तो आप जो भी कोकोनट है वो यूज़ करना, बट याद रहे कोकोनट टेंडर होना चाहिए, मीन्स बहुत ज़्यादा बहुत दिनों वाला नहीं होना चाहिए, फ्रेश होना चाहिए। अब इस कोकोनट के मैं छोटे-छोटे पीसेस कर लेती हूँ। अब मैंने इनके पीसेस कर लिए हैं। पीसेस करने के बाद अब मैं इसे ग्राइंड कर रही हूँ और थोड़ा सा मैं बचा के रखूँगी ताकि हम लोग इसे गार्निश करने के लिए यूज़ करें, ऊपर से डालने के लिए। जब हम खाते हैं आइस सॉरी नारियल के पीसेस मुंह में आते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। अब यह है नारियल का ही पानी, उसी को मैं डाल के इसे ग्राइंड की हूँ। अब इसको मैं रख रही हूँ साइड में। उसके बाद यह है फ्रेश व्हिपिंग क्रीम, आप क्रीम भी यूज़ कर सकते हो, नॉर्मल वाला जो अमूल का क्रीम आता है या व्हिपिंग क्रीम भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने व्हिपिंग क्रीम लिया है, ये एक कप है, ये एकदम चिल्ड है। अब इसे हम फेंट लेते हैं, बीट करते हैं। अगर आपके पास इलेक्ट्रॉनिक बीटर नहीं है तो आप विस्कर से भी इसे बीट कर सकते हो। अब ये अच्छे से बीट हो गया। जब ये थोड़ा बीट हो गया है उसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ कंडेंस मिल्क। ये होममेड कंडेंस मिल्क है, आप मार्केट का भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैं वन फोर्थ कप कंडेंस मिल्क डाल रही हूँ। मैं मार्केट स्टाइल में बना रही हूँ इसलिए कंडेंस मिल्क डाल रही हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। अब कंडेंस मिल्क डाल के इसे हम एक बार और अच्छे से फेंट लेते हैं। ये आइसक्रीम बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ही हेल्दी भी है क्योंकि इसमें हम लोग फ्रेश कोकोनट का यूज़ कर रहे हैं, कोकोनट वाटर का भी यूज़ कर रहे हैं और बनाना भी आसानी है। अब इसमें हम डालेंगे ये वाला दूध जिसे हमने उबाल के ठंडा कर लिया था। तो यहाँ पे मेरे इस दूध में कोई गुठली नहीं है इसलिए मैं डायरेक्ट डाल रही हूँ। अगर आपके दूध में थोड़ा सा भी गुठली है तो आप उसे छान कर डालिएगा। अब दूध डालकर इसे हम लोग फाइनली अच्छे से बीट कर लेते हैं। अब हमें इसे तब तक बीट करना है जब तक कि ये क्वांटिटी में दुगना ना हो।
इस रेसिपी में हमें टेंडर कोकोनट का ही यूज़ करना है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ नारियल का पेस्ट जिसे हमने ग्राइंड कर लिया था। जैसे कि मैंने बताया था, इसमें हमें सिर्फ फ्रेश कोकोनट का ही यूज़ करना है, सूखे नारियल का यूज़ नहीं करना है, अदरवाइज़ वो फ्लेवर नहीं आएगा जो आना चाहिए। और ना ही इसमें हमें किसी भी एसेंस को डालने की ज़रूरत है। अभी मैंने इसे जस्ट एक बार अच्छे से बीट कर लिया है, मीन्स सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। उसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ नारियल के टुकड़े। नारियल के टुकड़े इस तरीके से डालने से जब हम नारियल खाते हैं तो वो मुंह में आता है तो टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। इसमें अगर हम कोई भी एसेंस डालते हैं तो नारियल का जो एक्चुअल फ्लेवर है वो नहीं आएगा। अब हमारा आइसक्रीम बनके रेडी है। इसे मैं डाल रही हूँ ये बॉक्स में। ये मेरा केक टिन है, इसमें मैं डाल रही हूँ। आप किसी भी एयर टाइट बॉक्स में डाल सकते हैं। अगर एयर टाइट बॉक्स में नहीं है तो किसी भी कंटेनर को आप क्लीन रैप या सिल्वर फॉइल से अच्छे से कवर करके फ्रीज़र में रात भर सेट होने के लिए या 10 से 12 घंटे के लिए इसे रख सकते हैं। अब मैं इसे एक बार अच्छे से टैप कर रही हूँ ताकि इसमें जो भी एयर बबल्स है वो निकल जाए। उसके बाद इसे मैं कवर करके रात भर फ्रीज़र में सेट होने रख दे रही हूँ। अब नेक्स्ट डे आप देख सकते हैं आइसक्रीम बहुत ही ज़्यादा अच्छे से सेट हो गया है। ये दिखने में जितना टेस्टी लग रहा है ना, खाने में भी ये उतना ही ज़्यादा टेस्टी है। अब मैं इसे कर रही हूँ सर्व। अब आप भी ये tasty tender coconut ice cream ज़रूर बनाइए। अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और subscribe भी करें। Thank you.